नमस्कार दोस्तों, टेक इन इलेक्टिक में आप सब का बहुत-बहुत सागत है, आज की इस विडियो में हम लोग अन्यवक्सिंग करने वाले रौ मेट्रियल, वीडियो को अगर बरते हैं और देख लेते हैं क्या-क्या रौ मेट्रियल हम लोग के पास है, वाक्स की बात करो देख सकते हैं, इस तरह का स्टार मंगाया हूँ, डाइमॉंड से वेलेडी है, बारा पी से, ठीक है, इस तरह का दो एलेडी मंगाया हूँ, इसका अन्बॉक्सिंग इससे पहले भी मैं कर चुका हूँ, बट यहां पर मुझे बहुत ही सस्ता मिला था, सारे 400 रुपए, यहां पर दो पीस का कीमत है, सिप, यहां पर इसका जो मैं प्राइस टोटल पे किया था, साहे 400 रुपए हमें दो मुझे मिल गया था, सस्ता आया था, यहां पर 1000 पीस डायोड है, इसका अगला वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा, एक एक चीज का अलग-अलग अन्बोक्सिंग करूंगा, ताकि आपको समझ में आए, जो मैं किस तरह का क्या प्रोड़क्ट, 1000 पीस डायोड जो है, मुझे 480 रुपीस में मिल रहे, 48 पैसा करके, जबकि मार्केट में में लाया था, सौपीस का, 60 पैसा करके मुझे पर पीस मिला था, तो इन से सस्ता ही हो रहा था, इसलिए मैं मंगा लिया हूँ, हाइ, जबकि मार्केट मार्केट, अजबके जबकेट दाइए, यह जो है दोना बटरफ्लाई है साथ 500-500 थाउजन पीस का सेट है यहां पर इसकी सथ टोटल 2000 पीस होल्डर है आप इसको अटाच करने के लिए यह जो एलेडी है एक्चुली मैं डायमंड कट का 8 mm का एलेडी है जो मुझे प्राइस हजार पीस का 580 रुपीस का असपास गिला है साब आपको मार्केट में सस्ता भी मिल जाया का इनका पस यहां पर देख लीजिए टोटल बाड़ा पीस होगा यह जो है एक्चुली में स्टार सेफ का है वह जो पहले बला था वह बाटर प्लाई का था यह भी 500 500 टोटल 1000 पीस है यह जो वैयर देख रहें 300 मीटर का बंडिल आता है दोनों वैयर जो मिला है तोटल 1100 रुपिया का आसपास मुझे मिला था 1100 रुपिय में मुझे चार बंडिल यानि की टोटल चार बंडिल वैयर जो है मिला था अगर आप मार्केट से खड़ी देंगे तो आपको एक एक बंडिल 1300 रुपिय के आसपास मिलेगा वैयर का अगर क्वालिटी की बात करूं तो आपको थोड़ा सा दिखा देता हूं य कॉपर तो है बट उतना खास नहीं है यहां पर टोटल आपका जो वैयर का क्वालिटी है 7 x 36 है यानि कि इसमें आपका जो साथ रेसे रहेगा बहुत ही पतला पतला रेसे है इससे पहले में एक वैयर लाया था मार्केट से 2 रुपिया पर मीटर गिरता है बट उसका वैयर क से 6 साल आपका आँख बंद करके चल जाएगा यह भी चलेगा आपका 2-3 सल तो चली जाएगा अगर कोई भी सवाल हो तो प्लीज कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट कर दीजिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए थैंक्यू भेरी मच